कक्षा नौवीं के हिंदी विषय में सुरेश कुशवाहा तन्मय जी लिखित पूरक पठन रात का चौकीदार सीखेंगे। प्रस्तुत पूरक पठन में लेखक ने चौकीदार के माध्यम से उसकी ईमानदारी, कर्तव्यनिष्ठता को बताया है। साथ ही कुछ लोगों के मुफ्तखोरी के भी बारे में यहाँ पर वर्णन किया है। छात्रों, इस पूरक पठन को खड़े आवाज़ में पढ़ी, पढ़िए। अब हम पाठ का विस्तृत अध्ययन करेंगे। चाहे सर्दी हो, गर्मी हो या बरसात, हर मौसम में चौकीदार रात 12 बजे से रात में सड़क पर लाठी ठोकते, सीटी बजाते, हमें सचेत करते, रात भर चक्कर लगाते रोज सुनाई पड़ता है। हर महीने के पहली तारीख को गेट बजाकर खड़ा होता है। कितने पैसे पूछो तो रोज का एक रुपया के हिसाब से महीने के तीस रुपये। जब लेखक पूछते हैं कि महीने में कितने घरों से पैसे मिलते हैं, चौकीदार ने उत्तर दिया, साहब जी यह पक्का नहीं, कभी साठ घर से पैसा मिल जाता है तो कभी पचास घर से, कभी त्योहार में कुछ घरों से भी बख्शिश मिल जाते हैं, इतने में गुजारा हो जाता है। लेखक कहते हैं, कॉलोनी में तो सौ सवा सौ पर घर है, तो तुम्हें सिर्फ पचास या साठ घर से ही पैसे दे मिलते हैं, फिर भी तुम उनके घर के सामने सीटी बजाकर चौकसी क्यों करते हो? चौकीदार ने उत्तर दिया, चौकसी करना मेरी जिम्मेदारी है, मैं केवल पैसे के लिए काम नहीं करता, उल्टा पैसे न मिलने पर चौकसी रखना और भी ज़रूरी हो जाता है। यदि उनके ही घर चोरी हो जाए तो पुलिस हमें ही पूछेगी और वे घर वाले भी झूठा आरोप लगा सकते हैं कि पैसे नहीं दिए इसलिए चौकीदार ने ही चोरी करवा दी। लेखक ने पूछा, तुम्हें रात में अकेले घूमते डर नहीं लगता? चौकीदार ने जवाब दिया, डर तो लगता है साहब जी, कई बार गुंडे बदमाशों से मारपीट भी होती है, शरीफ दिखने वाले भी धौंस जमाते हैं। लेखक ने पूछा, सोते कब हो? चौकीदार ने जवाब दिया, रोज सुबह आठ नौ बजे कॉलोनी में चक्कर लगाता हूँ, देखता हूँ सब कुछ ठीक है, फिर सोने के लिए घर चला जाता हूँ। चौकीदार ने कहा, हे साहब जी, पैसे दे दो, मैं अगले घर जाऊंगा। लेखक कहते हैं, अभी तूने ही कहा जो पैसे नहीं देता उनका ध्यान तुम ज़्यादा रखते हो, तो अब मेरे घर की चौकसी भी तुम्हें बिना पैसों की करनी होगी। बेचारा चौकीदार क्या कर सकता था? जैसे आपकी इच्छा साहब जी, कहकर चौकीदार दूसरे घर की ओर जाने लगा। बिना ऊपर दबाव अथवा नियंत्रण के इतनी जिम्मेदारी से अपना कर्तव्य निभाने वाला, सुरक्षा की चिंता करने वाला स्वयं कितना असुरक्षित है, यह लेखक सोचने, सोचते रहे। उन्हें रात भर नींद नहीं आई। सुबह उन्होंने चौकीदार को बुलाया और चौकीदार को कहा, उसे कहा उसे पूरा पैसा मिलेगा। चौकीदार ने सलाम किया और खुशी से वो वहाँ से चला गया। लेखक ने चैन की सांस ली और चौकीदार के प्रति अपनी श्रद्धा और उसके मन में बढ़ गई। तो इस प्रकार चौकीदार की ईमानदारी पर उनके प्रति लोगों की प्रतिकूलता, मुफ्तखोरी को पूरक पठन के माध्यम से दर्शाने का प्रयास लेखक ने किया है। आज का गृह कार्य है, पहला है कारण लिखिए। चौकीदार द्वारा पैसे न देने वाले घरों की भी चौकीदारी करने का कारण क्या है, यह आपको विस्तृत तौर पर बताना है। दूसरा कारण है चौकीदार की असुरक्षा का कारण। चौकीदार रात में चौकीदारी करता है, कॉलोनी में घूमता है, तो उसकी असुरक्षा का कारण क्या है, यह आपको बताना है। इसमें दूसरा प्रश्न है, पुलिस समाज के रक्षक, इस बारे में आप में अपना मत लिखिए। पुलिस जो है वो समाज की रक्षक है, वो किस प्रकार के से समाज की रक्षा करती है, इस बारे में आपको आपकी राय लिखनी है। तो इस प्रकार आज हमने रात का चौकीदार यह पूरक पठन सीखा। धन्यवाद।